तो मैंने यहाँ पे slice bread को छोटे छोटे क्यूब में कट करके रेडी कर लिया है। तो उसके बाद पैन में डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। ऑयल जब गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे उड़द की दाल। उड़द की दाल को मैंने साफ़ कपड़े से, सूखे कपड़े से पोंछ लिया है ताकि इसमें जो गंदगी होती है वो निकल जाए। उसके बाद इसमें डालेंगे चने की दाल। इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद इसमें डालेंगे दो चम्मच राई यानी सरसों और इसे भी मिक्स कर देंगे। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे कड़ी लीव्स। उसी के साथ इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो इनसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। साथ में डाल देंगे हल्दी का पाउडर और इसे भी मिक्स करने के बाद इसमें डालेंगे कटा हुआ टमाटर और हरी मिर्च। इसे एक मिनट के लिए कुक कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद इसमें जाएगा कटा हुआ आलू, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ उबला हुआ आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और मिक्स करने के बाद इसे ढक के इसे कुक करेंगे। आलू हमारा सॉफ्ट हो जाना चाहिए तो इसे मिक्स कर देंगे। आलू हमारा अच्छे से कुक हो चुका है, तब इसमें डालेंगे भुनी हुई मूंगफली और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे ब्रेड, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट करके रखा था। तो सारे ब्रेड को ऐड कर देंगे। ये नाश्ता बहुत ही फटाफट से बन के रेडी हो जाता है। इसे बनाने में कम समय लगता है। तो इसे मिक्स कर देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि जितने भी मसाले का फ्लेवर है वो ब्रेड में आ जाए। तो ये हमारा ब्रेड रेडी हो चुका है। आप इस नाश्ते को कभी भी बना के खा सकते हैं, मॉर्निंग में या फिर शाम के चाय के वक्त। तो ये हमारा नाश्ता हो गया रेडी। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। आप चाहे तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं, अगर आपको खट्टा पसंद है तो। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो फिर दोस्तों, ये रेसिपी को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और अगर आप ये चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में एक घंटा है, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी सब वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास अलविदा, बाय बाय।